Hello friends, आज मैं आपके साथ कैफ़े वाली grill sandwich की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसका स्टफिंग हम स्टर फ्राई करके बनाने वाले हैं, जिससे हमारे सैंडविच का स्वाद बहुत ही अलग और बढ़िया आता है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और आप भी एक बार घर पर ये सैंडविच ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही यम्मी बनती है। हेलो फ्रेंड्स, Cook Studiio में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। तो चलिए सैंडविच बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे एक पैन लिया है जिसमें मैं दो चम्मच तेल ले रही हूँ और साथ में ऐड कर रही हूँ दो चम्मच बटर। यहाँ पे मैं बटर घर का बना हुआ यूज़ कर रही हूँ और इसको हम गरम कर लेते हैं। तो बटर और तेल हमारा गरम हो चुका है। तो अब आप इसमें डाल देते हैं दो चम्मच बारीक चॉप किया हुआ लहसुन है और साथ में ऐड कर रही हूँ तीन हरी मिर्च है जिसको मैंने बारीक चॉप करके लिया है और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं साथ में ऐड कर रही हूँ ऑनियन है जिसको मैंने लंबा काट के लिया है। ऑनियन को भी मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ। अब ऑनियन मिक्स हो चुका है तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी मैंने लंबा काट के लिया है। शिमला मिर्च को भी मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, हमें ये सारी प्रोसेस विद इन एक मिनट यानी कि एक मिनट के अंदर कर लेनी है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गाजर। गाजर को भी मैंने ग्रेट करके लिया है और साथ में ऐड कर रही हूँ पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को भी मैंने ग्रेट करके लिया है और सब सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, इतनी यम्मी रेसिपी के लिए एक लाइक तो बनता है और आप ये रेसिपी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और उसके बाद हम सारे मसाले करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और डेढ़ चम्मच चिली फ्लेक्स। ये आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं सारे मसाले। और साथ में एक चम्मच चाट मसाला ऐड कर देंगे, जिससे हमारी सैंडविच का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमारी सैंडविच का चटपटा स्टफिंग तैयार है। और ऊपर से मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो स्टफिंग हमारा रेडी है। यहाँ पे मैंने दो ब्रेड लिया है, इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ मायोनीज़, जिसको चारों ओर अच्छे से दोनों ब्रेड में मैं लगा लेती हूँ। अब मैं इसमें स्टफिंग ऐड कर देती हूँ, अच्छे से स्प्रेड कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से स्टफिंग स्प्रेड कर दी है और ऊपर से अब मैं चीज़ ग्रेट कर लेती हूँ और दूसरी ब्रेड मैं इसके ऊपर रख दूँगी और इसके ऊपर मैं घी लगा देती हूँ। आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं और इसको हम ग्रिल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने grill sandwich का मशीन गरम करने के लिए रख दिया था, तो हमारा मशीन गरम हो गया है। तो अब मैं जिसमें घी लगाया था ऊपर की साइड वो पार्ट नीचे रख रही हूँ और ऊपर की ओर मैं घी लगा लेती हूँ। आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं। और मशीन को बंद करके हम दो मिनट के लिए इसको चालू कर देंगे। तो दो मिनट के बाद हमारी सैंडविच बनकर तैयार है। तो मैं इसको एक प्लेट में ले लेती हूँ। अब हम बनाएंगे हमारी दूसरी सैंडविच, जिसको मैंने सेम तरीके से फिल कर लिया है और ऊपर की साइड में घी लगा देती हूँ और मशीन को एक मिनट के लिए ऑन कर देती हूँ। एक मिनट के बाद हमारी सैंडविच इस तरह से पक गई है। तो इसको मैं 90 डिग्री पर इस तरह से घुमा के वापस बैक ऑन कर देती हूँ मशीन। तो आप देख सकते हैं कि grill sandwich के ऊपर हमारे बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बन चुकी है। तो तैयार है हमारी मिक्स वेज कैफ़े वाली सैंडविच, grill sandwich. तो आप इसे सॉस या ग्रीन चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।